मेरी गेहनों के भरोस, मैं अपनी बाकी की जिन्दगी जीने का प्लान तो कर रही थी, वह अब तो गेहने ही नहीं रहे हैं जैशी क्रश्रधावाल जी जैशी किष्ण सासुमा अब कहिए आपने इस समय फोन किया कोई चिंता की बात तो नहीं है ना चिंता की बात है सासुमा वो यह है कि आज किंजल ने पाई के उपर अपनी गेहनों की चोरी क लजाम लगा है आपने बिल्कुल सही किया और अच्छा किया आप तो मेरा सबाब जानती है ना मैं अभी भी किसी पे दिल्ला के या गुस्चे से बात महीं कर सकता और इंजल पे तो धावल जी मैं आपके स्वभाव से अच्छी तरह से परिचित हूँ पर आप मेरी बात ध्यान से सुनिये परिवर्तन संसार का नियम है और किसी अच्छे और भले काम के लिए परिवर्तन लाना यह तो बहुत ही अच्छी बात है नहीं सासुबा यह नहीं संदिके आज तक इसी की पैंसल तक नहीं चुराई है और यहां मैंने गहने चुराए है वो भी अपनी खुद की पप्री है अब मेरे पास एक ही रास्ता है यहार यहार पेचकर अच्छी का से पैसे मिल जाएंगा धबल जी उस वक्त आपके पास एक ही रास्ता था इंजल को सबख सिखाने के लिए आपने आपने मेरे हाँ तो इस्तना बड़ा पाप कराती अजल को समझने की कोशिश कीजिए जैसा मैंने कहा था आपने वैसा ही किया है और कुछ भी गलत नहीं किया है इसलिए आपको गहने फिलहाल अपने कपसे में ही रखिए और किंजल को इस विशे में कुछ भी मत बताईएगा और रही बात उर्मिला बेन की तुमैं समझ सकते हूँ यह जो कुछ भी हुआ उसकी वज़े से उर्मिला बेन काफी दुखी होंगी मैं उनसे फोन पर बात करूँगी और उन्हें समझा दूँगी तुम्हें तुम्हें सुधार करी रहूँ तुम दोनों आजाओ माजी मुझे विद्या की जिन्ता पिलकुल भी नहीं है वो घर संभाल भी लेगी और घर के कामकाज भी कर लेगी पर मीरा, मीरा ने तो आज तक घर के कोई भी काम नहीं किये इसलिए मुझे उसकी जिन्ता है माजी मैं जानती हूँ आप जो कुछ भी कर रहे हैं मीरा के भलाई के लिए कर रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं ना माजी कि हम उस पर कुछ जादा ही सक्ति से पेशा रहे हैं मुझे तो ऐसा नहीं लग रहा है माफ कीजीगा माजी पर मुझे ऐसा लग रहा है माजीद, पच्चे चाहे कुछ भी काई, पर आज के जमाने में एक हद से जाद हमें हमारे विचार उन पर नहीं थोपना चाहिए हाँ, ये सही है कि हमें हमारे विचार जबदस्ति उन पर नहीं थोपने चाहिए पर जिन्दगी की सच्चाई तो ये भी है कि आज तुम्हारी बेटी मीरा अपनी मर्जी से घर छोड़ कर गई तभी तो उसे अनुभाव हुआ इस दुनिया में किस तरह से अकेले कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है आज तक हमने उसे कभी भीगने नहीं दिया बारिश हुई नहीं कि वो घर से बाहर निकले उससे पहले हमने उसके हाथ में छाता थमा दिया लेकिन आज अपनी जिद की वज़े से वो घर छोड़ कर गई और उसने अकेले इस सब कुछ अनुभाव किया परना आज तक तो उसे बिना मांगे हर चीज मिल गई इसलिए हमें उसे हर चीज की कीमत एहसास करानी होगी के महम दिक्रा पर मुझे नहीं लगता कि उसके अंदर कुछ सुथार आएका एहम यदि बच्चे गलत करते हैं तो हमें हिम्मत नहीं आरनी चाहिए अपनी संतान को प्रेम करने का यदि माता-पिता को हक है तो जरूरत पढ़ने पर बच्चों को सही मार्क पर लाने के लिए उसके कान खीचना भी माता-पिता का ही फर्स होता है मीरा को ना बच्पना छोड़कर समस्तार बनना ही होगा तुम दोनों पर क्या गुसर रही है एक माता-पिता होने के नाते कि मैं अच्छी तरह से महसूस कर रही है यह समझने का प्रयास करो तुम दोनों कि हम मीरा को जिन्दगी जीने के लिए सक्षम बना रहे हैं आगे चल कर उसे क्या सही है क्या गलत है उसका एहसास होगा वो स्वयम नेने लेने के लिए समर्थ होगी वरना संसकार जैसे जूटे फरेभी और लालची इंसान उसकी जिन्दगी में आएंगे उसका फाइदा उठाएंगे और मदलब पुरा होने पर उसे अकेला छोड़ देंगे और ये मैं किसी भी कीमत पर नहीं होने दोंगी तुम दोनों को मैं एक बहती सुंदर उधारन देती हूँ एक कक्षा में मान लीजे कि सौ विध्यार्थी पढ़ाई करते हैं एक ही सिक्षक होता है और वो सिक्षक बिना किसी भेदभाव के सभी बच्चों को पढ़ाते हैं पर ऐसा क्यूं होता है कि उसी कक्षा का एक बच्चा पहले नंबर से उत्तिर्ण होता है और उसी कक्षा का एक बच्चा आखरी नंबर पर उत्तिर्ण होता है मुझे पुर्ण विश्वास है कि मैं किसी भी कीमत पर मीरा को सही मार्क पर लाऊंगी और उसे जिन्दगी के इंतिहान में पहले नंबर से उतिल करवांगी एक पर दो में अची खड़े रहाँ कियो? कियो? तुम्हें बाता है, तुम हसते हो कितनी इच्छी लगती है। ऐसे लगता था जैसे तुमने इच्छी कुछ दिनों चाहसना छोड़ी दिया है। तो अब हस दो, तुम नहीं हसती हो, तुम यह जब सो लगता हूँ. नहीं नहीं है जी, गल्ती हो. तो इस कल्ती को जल्दी से सुधारो मैडम. बस् यह हुई ना बात, अब तुम जो मुझे पताना चाहती हूँ. तुम आसे हसते हूँ नहीं बता. तालसल एहम जी, मैं यह कहरे देगे। कोपी, स्माइल, स्माइल. एहम जी, मैं मीरा को लेकर बहुत परिशान हूँ. देखिए ना, एक तरफ वो हमारे प्यार को समझी नहीं बारे हूँ. और दुसरी तरफ, वो खुद को अकेली भी महस्योस कर देए. और माजी का मानना यह है कि मीरा खुद को संभाल सकते हूँ. मुझे ऐसा लगता है, हम जिस तरीके से उसे सुधाने की कोशिश करना हूँ, उसमे हम सपन नहीं हो पाई. मीरा को सुधाने का काम जो मुझे करना चाहिए, वो माजी तर देए. मीरा को सुधाने काम सिफ तुम्ही नहीं को, वल्केम दोनोग करना चाहिए था. इसलिए दस सान में जो मेंने गल्टे की है उसका नतिजा यही निखलेगा कभी मैंने सोचा भी मैंने इसलिए तो मुझे लगता है मौम जो कर रहे हैं वो थे हैं और वैसे भी बहुत सारी ऐसी गल्तिय हैं जिनको मैं सुधार करे रहूगा सत रंगी मौसम हो या हम के बादल हो फूरा की सेज हो या हटो की राहे हो पी वैसे तुम्हें पता है इन तस साल में बहुत कुछ पता है अगर कुछ नहीं बतला तो वो है तुम्हारा सुमाने का अंतास है साथ निभाना साथिया साथ निभाना साथिया साथ निभाना साथिया आपके मनो रंजन पर अब नहीं लगेगा कोई ब्रेक स्टापलस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेर और सबस्क्राइब करें स्टापलस यूटूब पेज को